नमस्कार, स्वागत है आपका Mechtechiti YouTube channel में। Mechtechiti YouTube channel के माध्यम से हम इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के विभिन्न ट्रेड्स के CBT एग्ज़ाम्स की तैयारी करवाते हैं। इसी क्रम में आज का विषय है fitter. Fitter trade theory के एग्ज़ाम्स के लिए हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आए हैं जो आपके एग्ज़ाम्स में मददगार साबित हो सकते हैं। तो यदि आप इस चैनल में नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सकें। और यदि आपको ये हमारा प्रयास अच्छा लगता है तो कृपया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ कमेंट करके हमें ज़रूर बताएँ कि आप हमारे वीडियो में और किस तरह के बदलाव देखना चाहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ITI fitter trade theory के CBT एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस।
चलिए शुरू करते हैं। Question नंबर वन, पहला प्रश्न आपके सामने है, which type of bush is used in jig to perform more than one operation in same location. एक ही स्थान पर एक से अधिक ऑपरेशन करने के लिए जिग में किस प्रकार के बुश का उपयोग किया जाता है? तो आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है स्लिप बुश, दूसरा ऑप्शन है प्लेन बुश, तीसरा ऑप्शन है फिक्स्ड बुश और चौथा ऑप्शन है लाइनर बुश। इसका सही आंसर है ए स्लिप बुश। अगला क्वेश्चन है QUESTION नंबर टू आपके सामने, which type of jig is used for awkwardly shaped work piece to drill at different angles. किस तरह के जिग का इस्तेमाल किया जाता है जब कोई जो आपका वर्क पीस है वो ऑकवर्डली शेप्ड हो या इरेगुलर शेप्ड हो, उस तरह के वर्क पीस में अलग-अलग एंगल पे ड्रिल अगर करना है तो किस तरह के जिग का इस्तेमाल आपको करना चाहिए। तो पहला ऑप्शन है आपके पास में पोस्ट जिग, दूसरा ऑप्शन है सॉलिड जिग, तीसरा ऑप्शन है इंडक्शन जिग और चौथा ऑप्शन है ट्रनियन जिग। इसका सही आंसर होगा ट्रनियन जिग। इस क्वेश्चन को हम इम्पॉर्टेंट की कैटेगरी में रखेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन पहले भी हम वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं और अभी तक जो मॉडल, जितने भी मॉडल टेस्ट पेपर्स हमने डिस्कस किए हैं अपने चैनल पर, उन लगभग सभी मैकेनिकल के मॉडल टेस्ट पेपर्स में ये क्वेश्चन आया है, शामिल हुआ है, इसलिए इस क्वेश्चन को आप ज़रूर तैयार करें। अगला क्वेश्चन है आपके सामने QUESTION number three, which bush is used to provide a hardened hole for renewable bushes. Renewable bushes के लिए कठोर छेद प्रदान करने के लिए किस बुश का उपयोग किया जाता है? रेन्यूएबल बुशेस वो होते हैं जो दोबारा यूज़ किए जा सकें, तो उनमें छेद में रेन्यूएबल बुशेस के लिए कठोर छेद प्रदान करने के लिए किस बुश का उपयोग किया जाता है? तो इसके आपके ऑप्शन है स्लिप बुश, दूसरा ऑप्शन है प्लेन बुश, तीसरा ऑप्शन है फिक्स्ड बुश, चौथा ऑप्शन है लाइनर बुश। तो आपका सही आंसर है डी लाइनर बुश।
चौथा क्वेश्चन है आपके सामने, what is the name of radial distance between pitch circle and root circle in gears. Gears के पिच सर्कल और रूट सर्कल के बीच रेडियल दूरी का नाम क्या है? पहला ऑप्शन है आपके पास लैंड, दूसरा ऑप्शन है एडेंडम, तीसरा ऑप्शन है डिडेंडम, चौथा ऑप्शन है वर्किंग डेप्थ। इसका सही आंसर है डिडेंडम। अगला प्रश्न है आपके सामने, what is the melting point of nickel. Nickel का गलनांक क्या है? 1300 डिग्री सेल्सियस, दूसरा ऑप्शन है 1450 डिग्री सेल्सियस, तीसरा ऑप्शन है 1100 डिग्री सेल्सियस, चौथा ऑप्शन है 1950 डिग्री सेल्सियस। इसका सही आंसर है 1450 डिग्री सेल्सियस। अगला प्रश्न आपके सामने है, which ore is extraction of aluminium. Aluminium का, सॉरी, कौन सा ओर है जो, कौन सा अयस्क एल्यूमिनियम का निष्कर्षण है? तो आपको बताना है। पहला ऑप्शन है पायराइट्स, दूसरा ऑप्शन है गैलेना, तीसरा ऑप्शन है ब्लेंड और चौथा ऑप्शन है बॉक्साइट। ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है और आमतौर पर जनरल नॉलेज में ये सवाल पूछा भी जाता है कि <clears throat> एल्यूमिनियम किस ओर से निकलता है, तो इसका सही आंसर है बॉक्साइट। अगला प्रश्न आपके सामने है, which metal is basically an alloy of copper and tin. कौन सी धातु मूल रूप से तांबा और टिन की मिश्रित धातु है? पहला ऑप्शन है आपके पास लीड, दूसरा ऑप्शन है ब्रास यानी पीतल, तीसरा ऑप्शन है मुंज, चौथा ऑप्शन है ब्रॉन्ज। आपका सही आंसर है सी मुंज। अगला प्रश्न आपके सामने है, what is the name of gear. यहाँ पर आपको फिगर में एक गियर दिखाई दे रहा है, एक सेट ऑफ गियर्स दिखाई दे रहे हैं ये। यहाँ पर इनका नाम आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन आपके पास में है स्पर गियर, दूसरा ऑप्शन है मिट्रे गियर, तीसरा ऑप्शन है बेवल गियर, चौथा है हाइपॉइड गियर। इसका सही आंसर है स्पर गियर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, which property in hydraulic oil function is medium for heat transfer. Hydraulic तेल में हीट ट्रांसफ़र के किस गुण के माध्यम से किया जाता है? हाइड्रोलिक तेल में हीट ट्रांसफ़र किस गुण के माध्यम से किया जाता है? तो पहला ऑप्शन है शीयर स्टेबिलिटी, शीयर स्थिरता, दूसरा ऑप्शन है लो वोलेटिलिटी, कम शीघ्र वाष्पशीलता, तीसरा ऑप्शन है लो फोमिंग टेंडेंसी, कम झाग की प्रवृत्ति, चौथा ऑप्शन है good thermal capacity and conductivity, अच्छी थर्मल क्षमता एवं चालकता। तो इसका सही आंसर है डी, अच्छी थर्मल कैपेसिटी और कंडक्टिविटी, यानी अच्छी थर्मल क्षमता और चालकता। अगला प्रश्न आपके सामने है, ये एक चित्रात्मक प्रश्न है। इसमें आपके सामने एक चित्र बना हुआ है। इस चित्र में आपको बताना है कि what is the name of clutch. आप यहाँ दे सकते, देख सकते हैं कि ये किस तरह का क्लच है। पहला ऑप्शन है आपके पास में डॉग क्लच, दूसरा ऑप्शन है कोन क्लच, तीसरा ऑप्शन है एयर क्लच, चौथा ऑप्शन है सेंट्रीफ्यूगल क्लच। इसका सही आंसर है कोन क्लच।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, what is the colour of soluble oil mixed with water. Soluble oil water के साथ जब मिक्स होता है तो उसका कलर कैसा होता है? तो इसका आपके आप साम, आपके सामने ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है वाइट यानी सफ़ेद, दूसरा ऑप्शन है ब्लू यानी नीला, तीसरा ऑप्शन है येलो अर्थात पीला, चौथा ऑप्शन है वायलेट अर्थात बैंगनी। तो इसका सही आंसर है ए वाइट यानी सफ़ेद रंग। अगला प्रश्न आपके सामने है, which is a system of two and more या टू और more pulley with a rope threaded between them. जो उनके बीच रोप से पिरोपे गए दो या अधिक पुली का जो एक प्रणाली है। आपको उस प्रणाली का नाम बताना है जिसमें रोप के रोप से पिरोए गए दो पुली सामने हों। तो आपका पहला ऑप्शन है डिफरेंशियल होइस्ट, दूसरा ऑप्शन है पुली ब्लॉक, तीसरा ऑप्शन है स्पर गियर, तीसरा ऑप्शन है स्पर गियर, चौथा ऑप्शन है स्पर गियर हॉइस्ट, चौथा ऑप्शन है कम अलोंग चेन हॉइस्ट। तो इसका सही आंसर है बी पुली ब्लॉक। अगला प्रश्न आपके सामने है, what is the operation performed before geometrical test on machine. Machine पर ज्यामितीय परीक्षणों से पहले किए जाने वाले ऑपरेशंस क्या हैं? मशीन पर ज्योमेट्रिकल टेस्ट करने किए जब करने होते हैं ज्योमेट्रिकल टेस्ट, तो ज्योमेट्रिकल टेस्ट करने से पहले वाले किए जाने वाले ऑपरेशंस क्या हैं? तो पहला ऑप्शन है इरेक्टिंग, दूसरा ऑप्शन है इंस्पेक्शन, इंस्पेक्शन या निरीक्षण, तीसरा ऑप्शन है लेवलिंग, चौथा ऑप्शन है ग्राउटिंग। तो इसका सही आंसर है लेवलिंग। मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन भी करना चाहूँगा कि जैसे कोई मशीन है, उस मशीन का ज्योमेट्री, ज्योमेट्रिकल टेस्ट जब आप करते हैं तो मशीन के लेवल को आपको चेक करना होता है। मशीन को जब कभी जैसे मान लीजिए माउंट ही करना है मशीन को, इस्टेब्लिश करना है मशीन को, तो इस्टेब्लिश करने से पहले आपको वहाँ का लेवल देखना ज़रूरी होता है। तो उसके लिए मास्टर लेवल का इस्तेमाल किया जाता है। तो लेवलिंग बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है जो कि किसी भी मशीन के ज्योमेट्रिकल टेस्ट से पहले की जानी चाहिए और लेवलिंग करने के बाद में ही किसी भी मशीन का प्रॉपर इंस्टॉलेशन होता है। प्रश्न आपके सामने है, what is the name of crane. यहाँ पर फिगर में आपको एक क्रेन दिखाई पड़ रही है, ये एक क्रेन है। इस क्रेन का नाम आपको बताना है कि which type of crane is this. तो पहला ऑप्शन है आपके पास में गैंट्री क्रेन, दूसरा ऑप्शन है पिलर जिप के क्रेन, तीसरा ऑप्शन है ट्रैवलिंग वॉल क्रेन, चौथा ऑप्शन है ट्रक माउंटेड क्रेन। तो यहाँ पर आपको इसका नाम बताना है। तो ये एक्चुअली एक ट्रक माउंटेड क्रेन है, ट्रक के ऊपर माउंट की जाने वाली क्रेन है।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, what is the method of surface hardening. Surface hardening करने की क्या विधि है? पहला ऑप्शन है नाइट्राइडिंग, दूसरा ऑप्शन है केस हार्डनिंग, तीसरा ऑप्शन है फ्लेम हार्डनिंग, चौथा ऑप्शन है इंडक्शन हार्डनिंग। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को ज़रूर तैयार करें क्योंकि ये क्वेश्चन पिछले साल एग्जाम में आ चुका है। तो आपके ऑप्शन है नाइट्राइडिंग, दूसरा ऑप्शन है केस हार्डनिंग, तीसरा ऑप्शन है फ्लेम हार्डनिंग, चौथा ऑप्शन है इंडक्शन हार्डनिंग। इसका सही आंसर है सी, फ्लेम हार्डनिंग। अगला प्रश्न आपके सामने, यहाँ पर आपको एक चित्र दिखाई दे रहा है। इस चित्र में एक्स आपको बताना है कि ये एक्स क्या है, ये एक्स क्या है। आपको ये एक फिगर दिखाई दे रहा है, इस फिगर में जो एक्स है, इस एक्स का नाम क्या है। तो आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है टेपर शाफ्ट, दूसरा ऑप्शन है स्प्लाइंड शाफ्ट, तीसरा ऑप्शन है सेरेटेड शाफ्ट, चौथा ऑप्शन है screw pitch gauge. Taper shaft, splined shaft, तीसरा ऑप्शन दांतेदार शाफ्ट, चौथा ऑप्शन है स्क्रू पिच गेज। देखिए इसमें से आपका स्क्रू पिच गेज बिल्कुल नहीं हो सकता, टेपर शाफ्ट भी नहीं हो सकता, स्प्लाइंड शाफ्ट और दांतेदार शाफ्ट में आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है। तो यहाँ पर आप बिल्कुल क्लियरली यहाँ पर देख सकते हैं चित्र के माध्यम से कि ये जो शाफ्ट है, इस शाफ्ट में ऊपर आपके दांते बने हुए हैं, ये टूथ प्रोफाइल इस पर बना हुआ है। तो ये बेसिकली एक सेरेटेड शाफ्ट हो गया, जिसे हिंदी में दांतेदार शाफ्ट भी कहा जाता है। अगला प्रश्न आपके सामने है, what is the name of file. यहाँ पर एक फाइल का चित्र आपके सामने दिया हुआ है, इस फाइल का नाम आपको बताना है। तो आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है टिंकर्स फाइल, दूसरा ऑप्शन है क्रॉसिंग फाइल, तीसरा ऑप्शन है स्विस पैटर्न फाइल, चौथा ऑप्शन है ड्रेडनॉट फाइल। इसका सही आंसर है ए, टिंकर्स फाइल। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, which material is use to make small diameter laps. किस सामग्री का उपयोग छोटे व्यास के लैप्स बनाने में किया जाता है? तो पहला ऑप्शन है आपके पास में कास्ट आयरन, दूस-, कास्ट आयरन, दूसरा ऑप्शन है एल्यूमिनियम, तीसरा ऑप्शन है ब्रॉन्ज और जिंक, चौथा ऑप्शन है क्रॉप, कॉपर और ब्रास। इसका सही आंसर है कॉपर और ब्रास, तांबा या पीतल। अगला प्रश्न आपके सामने है, what is the type of gauge. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि अब तक हमने अपने चैनल में जो टर्नर ट्रेड के वीडियोस पोस्ट किए हैं, तो टर्नर ट्रेड के वीडियोस में भी इस क्वेश्चन को हमने ज़रूर शामिल किया है और ये विगत वर्षों में क्वेश्चन ये आ भी चुका है। मैकेनिकल ट्रेड्स जो भी हैं, जैसे fitter हो गई, जैसे टर्नर हो गई, मशीनिस्ट हो गई, इन ट्रेड्स में से किसी न किसी में ये क्वेश्चन ज़रूर आया है। तो ये important question है, इसे आप ज़रूर तैयार कीजिए। What is the type of gauge, इसको आपको बताना है कि ये कौन से टाइप का गेज है। तो पहला ऑप्शन आपके सामने है थ्रेड रिंग गेज, दूसरा ऑप्शन है roller type thread caliper gauge, तीसरा ऑप्शन है थ्रेड प्लग गेज, चौथा ऑप्शन है anvil type thread snap gauge. तो इसका सही आंसर है D, angle type snap gauge, angle type thread snap gauge.
Question आपके सामने है, which type of machine screw is used in light assembly work. Light assembly work में किस प्रकार के मशीन स्क्रू का उपयोग किया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं हेक्सागोनल हेड स्क्रू, दूसरा ऑप्शन है चीज़ हेड स्क्रू, तीसरा ऑप्शन है hexagon socket head cap screw, चौथा ऑप्शन है square head counter sink head screw. तो आपका सही ऑप्शन है इसमें से बी चीज़ हेड स्क्रू।
अगला प्रश्न आपके सामने है, which alloying metal bearing can be can work at higher temperature and higher load carrying capacity. उच्च तापमान तथा उच्च भार वहन क्षमता पर कौन सा मिश्रित धातु बेयरिंग कार्य कर सकता है? तो पहला ऑप्शन है आपके पास में कास्ट आयरन, दूसरा ऑप्शन है वाइट मेटल, तीसरा ऑप्शन है कॉपर लेड एलॉयज, चौथा ऑप्शन है कैडमियम बेस्ड एलॉय। तो आपका सही आंसर है डी कैडमियम बेस्ड एलॉय। प्रश्न आपके सामने है, which metal has high resistance to chemical reaction. किस धातु में रासायनिक प्रतिक्रिया के लिए उच्च प्रतिरोध या हाई रेजिस्टेंस होता है? आपके पहला ऑप्शन है लीड, दूसरा ऑप्शन है निकल, तीसरा ऑप्शन है कॉपर, चौथा ऑप्शन है एल्यूमिनियम। आपका सही आंसर है बी निकल। अगला प्रश्न आपके सामने है, which bearing carry the load parallel to its bearing axis. किस बेयरिंग में लोडिंग बेयरिंग अक्ष के पैरेलल या समांतर होती है? तो यहाँ पर आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है स्प्लिट बेयरिंग, दूसरा ऑप्शन है प्लेन बेयरिंग, तीसरा ऑप्शन है थ्रस्ट बेयरिंग, चौथा ऑप्शन है रेडियल बेयरिंग। तो इसका सही आंसर है थ्रस्ट बेयरिंग। अगला प्रश्न आपके सामने है, what is the name of plumber tool, plumber tool to assemble और dismantle pipes of 50 M M to 150 M M. तो इसका आपके, आपके पास ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है स्ट्रैप रेंच, स्ट्रैप रिंच, दूसरा ऑप्शन है चेन पाइप रिंच, तीसरा ऑप्शन है स्टिलसन पाइप रिंच, चौथा ऑप्शन है फुट पॉइंट पाइप रिंच। तो chain, chain wrench, chain sorry strap wrench, chain pipe wrench, तीसरा ऑप्शन है Stillson pipe wrench, Stillson pipe wrench, चौथा ऑप्शन है फुट पॉइंट पाइप रिंच। तो इसका सही आंसर है आपका बी चेन पाइप रिंच।
तो ये थे fitter ट्रेड थ्योरी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो पिछ विगत के वर्षों में एग्जाम्स में आ चुके हैं और आगे भी ये क्वेश्चन या इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। तो यदि आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएँ कि आप हमारे वीडियोस में और किस तरह के बदलाव देखना चाहते हैं। साथ ही साथ अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।